So Hello Friends, Welcome to my another video of Assassin's Tweed Friends, इस वीडियो में हम जानेंगे Who is right between the Assassins and the Templars So Friends, इस वीडियो को हम तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे Goal, Portrayal and Functionality So Friends, Let's Start with Goal Friends, Assassins का हमेशा से लिए मानना है कि हर किसी बंदे को Freedom होना चाहिए कुछ भी करने का इसलिए वो हमेशा से Freedom के लिए ही लड़ते आए है So Friends, Templars चाहते हैं कि हर जगे Rules and Regulations हो और सब लोग पीसफुली रहे और उनका ये मानना कहीं न कहीं सही भी है Friends क्योंकि अगर Rules ही नहीं होगे तो कोई भी इंसान कुछ भी कर देगा और तो कुछ नहीं होगा Friends इसलिए Templars का cause भी सही है So Friends, Assassins चाहते हैं कि सब को Freedom भी है लेकिन उनका ये सही भी है क्योंकि अगर Freedom ही नहीं होगा तो कोई भी इंसको अचीव नहीं कर पाएगा And on the other hand, Templars पीस and Order लाना चाहते हैं यानि की Rules उनका भी सही सही है क्योंकि अगर Rules नहीं होगे तो कोई भी किसी का भी Murder कर देगा और उसको कुछ नहीं होगा तो वो यहीं चाहते हैं कि हर जगे Rules हो और सब Peaceful ही रहे So Friends, अब आते हैं पूट्रेल पे Friends, Assassins Creed franchise ने Assassins Creed के सुरूट के गेम्स में Assassins को एक Protector दिखाया है यह हमें देखने को मिला Assassins Creed 3 में Heathem Kenway के sequence में और Assassins Creed Rogue में Shay Patrick Cormack के sequence में So Friends, उस गेम में हमें देखने को मिला था कि Templars भी एकदम सही cause के लिए लड़ते हैं और Assassins भी हमेंसा सही नहीं होते हैं इसलिए हम लोग को Templars का Prospective दिखाने के लिए Ubisoft ने Assassins Creed Rogue launch किया था लेकिन Assassins और Templars को एक दूसरे के cause के बारे में ज़्यादा पता नहीं है इसलिए वो दोनों इक दूसरे की नजर में विलन्स हैं उन दोनों का अगर एक दूसरे का cause पता होता तब वो लोग साथ कॉंप्रमाइस कर सकते थे So friends अब बात करते हैं Functionality की Friends जो Templars होते हैं वो जादार Faction यानि की Groups में ही चलते हैं और जो Assassins होते हैं जादार Shadow में रहते हैं मतलब वो अकेले हमीसा अपना काम करते हैं वो बहुती कम Group में होते हैं और Friends अगर वो Group में भी होते हैं तो वो भी बहुत कम टाइम पिरिट के लिए क्योंकि वो इतने ज़्यादा स्किल्ड होते हैं कि वो अकेले ही 5-6 या फिर 10 या 20 से भी ज़्यादा Templars को हरा सकते हैं तो जैसा कि मैंने कहा बोथ Assassins and Templars दोनों को एक दूसरे के कॉस के जादर नाड़ेज नहीं होती है इसका डारेक्ट एक्जामपल हमको Assassin's Creed 3 में मिला था जब Connor को पता चल गया था कि Hatham एक सही कॉस के लिए लड़ रहा है इसलिए उसने उसका साथ दिया था क्योंकि दोनों का कॉज एकड़ नगभड़ नगभग सें है ख्यार गाइज यह तो मेरा ओपिनियन था अगर आपको अपना ओपिनियन देना है तो आप कमेंट्स में दे सकते हैं मैं उसको जरूर देखूँगा So friends, this is the completed video of Assassin's vs Templar, Who is right? So friends, I will see you in the next video Thanks for watching